तो hello guys, my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में JR Tutorials में। ओके, सो जैसा कि आपको पता है, we have started the second chapter. Second chapter में हम लोग ने ऑलमोस्ट चार, अ, लेक्चर कंप्लीट कर दिए हैं। उसमें हम लोग ने सरफेस टेंशन वाला टॉपिक कंप्लीट कर लिया है। ओके, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है तुम्हारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। आज का जो टॉपिक लेने वाले हैं वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, that is called as excess pressure. Okay, so अगर अभी तक तुम लोग ने पुराने वीडियोस नहीं देखे हैं तो सबसे पहला मेरा सजेशन रहेगा कि जाइए पहले पुराने चार लेक्चर्स देखिए, उसके बाद ये टॉपिक पे आइए, क्योंकि ये टॉपिक बहुत बेहतरीन टॉपिक है और बहुत सिंपल टॉपिक है। बट अगर पुराने लेक्चर्स थोड़े से क्लियर रहेंगे तो ये टॉपिक बहुत जल्दी समझ में आएगा, और पुराने लेक्चर्स अगर क्लियर नहीं होंगे तो टॉपिक समझने में थोड़ा सा डिफिकल्टीज आ सकता है। ओके, सो थोड़ा भी हम लोग टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। सो चलो let us start with a topic which is nothing but a excess pressure. Okay, देखो हम लोगों ने देखा था there is a formation of meniscus, yes और नो। तीन टाइप के मिनिस्कस बनते थे, तीन टाइप के लेयर बनते थे। पहला लेयर बनता था which is called as convex, concave and plane. हाँ या ना, देखा था ना हम लोग ने। अगर नहीं देखा है तो इसके पहले वाला लेक्चर नंबर फोर जाके देख के आइए। तो लेक्चर नंबर फोर में हम लोग ने ये चीज डिस्कस किया हुआ है। ओके, सो आज हम लोग देखने वाले हैं एक्सेस प्रेशर क्या होता है प्लेन सरफेस पे, कॉन्वेक्स सरफेस पे एंड कॉन्केव सरफेस पे, तीनों चीज हम लोग देखने वाले हैं। Okay, so let us start with the topic. सबसे पहला हम लोग देखेंगे प्लेन सरफेस पे क्या होता है लिक्विड। देखो प्लेन सरफेस पे हमको पता है कि जितने भी फोर्स रहेंगे वो टेंजेंशियली ऑन the surface के ऊपर लगेंगे, हाँ या ना। अब यहां पे सरफेस, यहां पे देखो टेंजेंट, इस तरफ पे टेंजेंट, हर एक जगह फोर्स एक दूसरे को खींच रहा है। अब हर एक जगह को फोर्स एक दूसरे को खींच रहा है, मतलब क्या होगा, वो सारे के सारे फोर्स बैलेंस्ड हो जाएंगे। अब वो सारे के सारे फोर्स बैलेंस हो जाएंगे, इसका मतलब ये है कि just above the surface and just below the surface the pressure would be same. हाँ या ना। यहां पे देखो क्या होगा, just above and just below the pressure, the pressure will same. हाँ या ना। अगर हम लोग बात करें ये सरफेस के, देखो जस्ट बिलो याद रखना, हम लोग अंदर जाएंगे तो pressure due to depth change होगा कि नहीं होगा। लेक्चर नंबर टू जाके देख के आओ। ओके, जैसे जैसे हम लोग पानी के अंदर जाएंगे, डेप्थ में जाएंगे, the pressure would change. But surface tension की कहानी हमको क्या बताती है? सरफेस टेंशन की कहानी हमको बताती है कि अगर एक सरफेस है और उस सरफेस के जस्ट अबो और जस्ट बिलो जो प्रेशर होगा that will be same. Condition कि वो सरफेस क्या होना चाहिए, वो सरफेस होना चाहिए प्लेन सरफेस। क्लियर, बात समझ में आ गई? ओके, नेक्स्ट सरफेस की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सरफेस क्या है? That is a convex liquid surface.
Okay, convex liquid surface मतलब ऊपर से जब मैं देखूं तो मेरे को कॉन्वेक्स दिखना चाहिए ऊपर से। याद रखना हम लोग ऊपर से देख रहे हैं कहानी को, ऊपर से। तो जब ऊपर से देखे तो वो कॉन्वेक्स लगना चाहिए। क्या लगना चाहिए? कॉन्वेक्स लगना चाहिए, कुछ ऐसा। ओके, सो अगर कॉन्वेक्स की बात करें तो यहां पे देखो, यहां पे जो आ, मेरा जो टेंशन लगेगा, force due to the surface tension, वो ऐसा लगेगा कुछ टेंजेंट पे, हाँ या ना। अब ऐसा फोर्स लगेगा और मेरे को इसका रिजल्टेंट ड्रॉ करना रहे तो देखो इसका रिजल्टेंट कहां पे आएगा, इनसाइड द लिक्विड, हाँ या ना। देखो यहां पे देख सकते हो तुम लोग, यहां पे इसका जो रिजल्टेंट आ रहा है वो कहां पे आ रहा है, इनसाइड द लिक्विड आ रहा है। अब अगर इनसाइड द लिक्विड आ रहा है, इसका मतलब यह है कि यहां पे फोर्स ज्यादा लग रहा होगा। जब यहां पे फोर्स ज्यादा लग रहा होगा तो ऑब्वियस सी बात है वहां पे प्रेशर भी तो ज्यादा लग ही रहा होगा ना, क्योंकि प्रेशर होता क्या है, फोर्स अपॉन एरिया। भाई जितना ज्यादा फोर्स उतना ज्यादा प्रेशर, मतलब यहां पे क्या होगा, inside the pressure, sorry inside the liquid the pressure would be maximum. Yes और नो, बात समझ में आ रही है कि नहीं समझ में आ रही है? मतलब यहां पे अगर हम लोग देखें तो कॉन्केव साइड, ये कॉन्केव देखो, ये है कॉन्वेक्स और अंदर वाला कॉन्केव है, तो कॉन्केव साइड प्रेशर क्या होगा, ज्यादा होगा। ओके, सो यहां पे क्या होगा, the pressure on concave side would be greater, greater than the convex side, हाँ या ना, समझा? ओके, अगर हम लोग देखने जाए तो pressure on the concave side would be greater than the pressure on the convex side. मतलब अंदर जो इनसाइड द लिक्विड है, इनसाइड द लिक्विड प्रेशर क्या होगा, ज्यादा होगा, ये याद रखना। ओके, ये कहानी किसकी है, ये कहानी है कॉन्वेक्स लिक्विड सरफेस की। अब हम लोग बात करेंगे कॉन्केव लिक्विड सरफेस की। अब कॉन्केव लिक्विड सरफेस में देखो कॉन्केव, अब ऊपर से देख रहा हूं तो मेरे को कॉन्केव दिख रहा है, मतलब ऊपर से देखने टाइम मेरे को, ऊपर से देखते टाइम मेरे को केव दिख रहा है, केव। ओके, सो यहां पे ध्यान दो, अब यहां पे ये केव दिख रहा है बराबर, यहां पे ये केव दिख रहा है बराबर। अब यहां पे केव दिख रहा है तो यहां पे देखो जरा, टेंजेंट कुछ ऐसे एक्ट करेंगे, टेंजेंट कुछ ऐसे एक्ट करेंगे, तो जब मैं इनका रिजल्टेंट बनाऊंगा तो इसका रिजल्टेंट कहां पे आ रहा है, इसका रिजल्टेंट आ रहा है एयर में, ना कि लिक्विड में। यस और नो, इसका रिजल्टेंट एयर में बन रहा है, मतलब यहां पे इसका रिजल्टेंट फोर्स ज्यादा होगा, वहां पे अगर रिजल्टेंट फोर्स ज्यादा होगा तो ऑब्वियस सी बात है वहां पे प्रेशर भी क्या ही होगा, ज्यादा होगा कि नहीं होगा, ऑब्वियसली होगा। देखा पेन भी गिर गया। ओके चलो, तो यहां पे देखो प्रेशर क्या होगा, ज्यादा होगा, हाँ या ना। अब प्रेशर ज्यादा होगा तो यहां पे देखो किस तरफ प्रेशर ज्यादा हो रहा है, nothing but a concave side, nothing but a concave side. भाई अभी भी कॉन्केव ही है, यस और नो, और कॉन्केव साइड ही प्रेशर ज्यादा हो रहा है। बट अब ये जो कॉन्केव साइड है ये पानी में नहीं है, अब ये हवे में है। क्या है, हवे में है। तो यहां पे भी ये सेम कहानी आएगी, ये सेम कहानी, बस कंडीशन ये याद रखना कि यहां पे जो कॉन्केव है वो हवे में है और यहां पे जो कॉन्केव है वो पानी में है। याद रखना इनसाइड द लिक्विड। यहां पे ये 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 वर्ड का ये जो कॉन्केव साइड है ये कहां पे है, ये इनसाइड द लिक्विड है। कॉन्केव कहां पे आ रहा है, inside the liquid. यहां पे जो कॉन्केव है वो कहां पे आ रहा है? आउटसाइड द लिक्विड, या फिर तुम लोग बोल सकते हो इन एयर, जो बोलना चाहो बोल सकते हो। कंडीशन सेम भाई, यहां पे भी क्या ही होगा, the pressure on the concave side would be greater than the pressure on the convex side. बस ध्यान देना कि यहां पे जो कॉन्केव आ रहा है वो कहां पे आ रहा है, वो एयर साइड आ रहा है। बात समझ में आई? तो कहां कहां क्या प्रेशर होगा? अगर प्लेन सरफेस है तो दोनों जगह pressure just above and just below the pressure would be same. अगर कॉन्वेक्स है या फिर कॉन्केव है, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। हमेशा एक चीज याद रखना कि जो कॉन्केव साइड होगा, जो कॉन्केव साइड होगा वहां पे प्रेशर ज्यादा होगा। बस ध्यान ये देना है कि कॉन्केव साइड कहां पे आ रहा है, वो चीज का खाली ध्यान देना है तुमको। सो कॉन्केव साइड यहां पे देखो, यहां पे कहां आ रहा है? इनसाइड द लिक्विड। यहां पे क्या आ रहा है? Outside the liquid. बात समझ में आया एवरीवन? पक्का एवरीवन? आगे बढ़े, चलो next topic. Next topic is also a बेहतरीन topic, nothing but a excess pressure inside the liquid drop. इसमें देखो, इसमें दो टॉपिक आता है, यही, यही मेरा लाप्लास लॉ है, एक्चुअली यही मेरा लाप्लास लॉ भी है। ओके, सो इसमें दो टॉपिक है, एक बार ड्रॉप की बात करेंगे, एक बार बबल की बात करेंगे। तो ड्रॉप की बात हम लोग यहीं पे डिस्कस करेंगे, बबल की बात तुम्हारे लिए होमवर्क होगी, तो ये याद रखना। तो ड्रॉप यहां पे ध्यान दो, मान लो कि अगर मेरे को ड्रॉप है और ड्रॉप का साइज मेरे को बड़ा करना है, मान लो ये ड्रॉप है, the initial drop is this, ये इनिशियल ड्रॉप है, और मान लो इनिशियल ड्रॉप का रेडियस है आर, और अंदर ड्रॉप के अंदर प्रेशर क्या है? पीआई। ड्रॉप के अंदर क्या है प्रेशर? पीआई। अब मेरे को क्या करना है, इस ड्रॉप को बड़ा करना है। क्या करना है? बड़ा, मतलब इसका साइज क्या करना है? इंक्रीज करना है। साइज इंक्रीज करना है मतलब अंदर का जो प्रेशर होना चाहिए वो बाहर के प्रेशर से ज्यादा होना चाहिए, मतलब PI should be greater than P naught, तभी तो साइज बढ़ेगा, यस और नो। अब साइज बढ़ना आना है, तुमको पता है कि सरफेस टेंशन क्या करता है भाई, एरिया को मिनिमाइज करने की कोशिश करता है। अब मेरे को अगर एरिया बढ़ाना है तो ऑब्वियसली मेरे को अंदर का प्रेशर क्या रखना पड़ेगा, ज्यादा रखना पड़ेगा। तो PI should always greater than P naught, हाँ या ना? ओके, चलो अब मैंने इसको बढ़ाया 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 और मैंने ला दिया इसको डेल आर, मतलब इसमें चेंज कितना आया, डेल आर। तो इनिशियल अगर एरिया देखने जाऊं, मेरे को निकालना है excess pressure, that is PI minus P naught. तो अगर इनिशियल एरिया देखने जाऊं इस ड्रॉप का क्या हो जाएगा, इनिशियल एरिया, इनिशियल एरिया मान लो उसको ए आई नाम दे दो, तो इनिशियल एरिया क्या हो जाएगा, दैट इज फोर पाई आर का स्क्वायर, हाँ या ना, दैट इज फोर पाई आर का स्क्वायर। देखो ये दिख रहा है आर, स्पीयर है तो स्पीयर का एरिया क्या ही होगा, फोर पाई आर का स्क्वायर। नेक्स्ट फाइनल एरिया देखो जरा।
फाइनल एरिया क्या हो जाएगा, दैट इज ए एफ, और ए एफ क्या हो जाएगा, दैट इज फोर पाई। अब देखो आर चेंज हो गया, अब रेडियस क्या हो जाएगा, R plus del R, R plus del R, तो that is R plus del R का होल स्क्वायर, हाँ या ना? ओके, तो दैट इज फोर पाई आर प्लस del R का होल स्क्वायर। अब इसका ब्रैकेट ओपन करो जरा, क्या मिलेगा देखो जरा, फोर पाई, यहां पे लगा दो फॉर्मूला तुम्हारा A plus B whole square का, क्या मिलेगा, R square plus plus two R into del R बराबर प्लस डेल आर का स्क्वायर। अब डेल आर तो बहुत छोटा चेंज है भाई, ये इतना छोटा चेंज है कि हमको आंखों से नहीं देखने मिलेगा। अब डेल आर बहुत छोटा चेंज है तो उसका स्क्वायर बहुत छोटा हो जाएगा, तो del R is very small, तो उसको हम लोग निग्लेक्ट कर सकते हैं, यस और no? Since, since del R is very small, भाई बहुत छोटा है, तो कैन बी निग्लेक्टेड, तो उसको निग्लेक्ट कर दो, कैन बी निग्लेक्टेड, कहानी खत्म। अब उसको अगर तुम लोग निग्लेक्ट कर दोगे क्या मिलेगा तुमको, ये फोर पाई को अंदर मल्टीप्लाई कर दो at the same time, that is four pi R square plus two into four that is eight, हाँ या ना? तो eight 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 R into del R, और ये तो गायब ही हो गया, तो इसका कोई टेंशन है ही नहीं, ये गायब हो गया बराबर। तो यहां पे क्या मिलेगा मेरे को, फाइनल एरिया क्या मिलेगा, फाइनल एरिया मिलेगा मेरे को four pi R square plus eight R into del R. समझा? पक्का? ओके सर पाई गायब हो गया, अरे पाई गायब हो गया तो तुम लोग को बताओ ना, यहाँ पे पाई गायब है, चलो पाई लिखेंगे फटाक से, pi R into del R, बस अब आ गया पाई, दिख गया सबको, चलो बहुत बढ़िया। ओके, ये हम लोग ने फाइनल एरिया निकाल लिया। अब चेंज इन एरिया निकालो, क्या मिलेगा देखो जरा, change in area is equals to final area, final area that is A F minus A I, क्या मिलेगा देखो जरा, फाइनल एरिया क्या है, फोर पाई आर का square minus plus eight pi R into del R minus, minus देखो इनिशियल एरिया क्या है, that is four pi R, तो दैट इज फोर पाई आर का स्क्वायर। ये और ये गायब हो गए, देखो उड़ गए भाई, plus four, four pi R square minus four pi R square, दोनों के दोनों गायब हो गए। क्या मिलेगा देखो जरा, क्या मिलेगा मेरे को, मेरे को मिलेगा eight pi R into del R. ये मेरा आ गया चेंज इन एरिया, मतलब इतना एरिया मेरे को चेंज करना पड़ेगा, कितना, that is eight pi R into del R. अब ये चीज याद रखना, ये ड्रॉप के लिए है, अगर बबल के लिए आता है, देखो यहीं पे चेंजेस है, बबल के लिए सिर्फ यहीं पे चेंजेस है, तो मार्क कर लो, यहां पे मार्क कर लो, यही पॉइंट पे मार्क कर लो। फॉर बबल, फॉर बबल।
एरिया दो टाइम्स चेंज होगा, क्योंकि अंदर भी फ्री सरफेस है और बाहर भी फ्री सरफेस है। तो जो चेंज इन एरिया होगा ना, वो चेंज इन एरिया कितना होगा, वो ट्वाइस होगा, बस ये याद रखना, वो ट्वाइस होगा। मतलब यहां पे आठ की जगह क्या आ जाएगा, आठ के जगह सोलह आ जाएगा। क्या आ जाएगा change in area, that is sixteen pi r into del r. समझा? बस यहीं पे ध्यान देना है फॉर बबल, बाकी सब कहानी सेम है, बाकी सब कहानी सेम है। ओके, एवरीथिंग इज सेम। बस ध्यान क्या देना है, ध्यान ये देना है कि भाई यहां पे जो एरिया चेंज हो रहा है वो ड्रॉप के लिए सिंगल टाइम होगा। क्यों सिंगल टाइम होगा? क्योंकि खाली एक ही फ्री सरफेस है, अंदर तो पानी भरा हुआ है ना। बट अगर हम लोग बबल की बात करेंगे तो बबल में दो फ्री सरफेस होता है, क्योंकि बबल के अंदर भी पानी भरा होता है और सॉरी बबल के अंदर भी क्या होता है, हवा होता है, और बबल के बाहर भी क्या होता है, हवा होता है। तो वहां पे बस ध्यान देना है कि जो चेंज इन एरिया होगा वो ट्वाइस होगा। कितना होगा? ट्वाइस होगा। और यहां पे डेल आर, समझा? पक्का? यहां तक कहानी सेम रखो। अब इसके बाद इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसके बाद हमको निकालना है वर्क की कहानी। चलो, तो हमको पता है व्हाट इज वर्क, हमको तो पता है ना व्हाट इज वर्क। वर्क क्या होता है, देखो जरा एक मिनट, हाँ ओके, यहां पे देखो वर्क क्या होता है, इसको ऊपर कर देते हैं स्लाइड को। ओके, तो what is work due to the surface tension, हम लोग ने पढ़ा है यहां सुनो। So work, work due to surface tension क्या होता था वर्क, याद करो जरा। वर्क का फॉर्मूला क्या होता था? वर्क का फॉर्मूला होता था change in area, change in area into surface tension, हाँ या ना? और चेंज इन एरिया तो हम लोग ने निकाला ही है, कितना निकाला है चेंज इन एरिया जरा देखो। तो यहां पे मेरे को वर्क क्या मिलेगा, that is eight pi r into del r, ये सुनो, into T, and T is nothing but a surface tension. बात समझ में आ गई? यहां पे मेरे को एक वर्क मिल गया। अब एक और वर्क निकालेंगे हम लोग ड्यू टू द फोर्स। हम लोग ने पढ़ा ना force into displacement is nothing but a work. Also एक और वर्क निकालो, also work can be defined as force into displacement, हाँ या ना? समझा? ओके, हम लोग एक और वर्क डिफाइन करेंगे फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। अब ये फोर्स का फॉर्मूला कहां से आएगा भाई? फोर्स का फॉर्मूला कहां से आएगा? फोर्स का फॉर्मूला आएगा प्रेशर से। और कौन सा प्रेशर? एक्सेस प्रेशर, यस और नो? तो क्या मिलेगा मेरे को यहां पे? मेरे को यहां पे मिलेगा P I minus P naught into area into displacement. What is displacement? कितना डिस्प्लेसमेंट कर रहे हैं हम लोग? डेल आर इतना डिस्प्लेसमेंट कर रहे हैं, यस और नो? हम लोग सिर्फ उसका एरिया चेंज कर रहे हैं ना, मतलब उसका रेडियस चेंज कर रहे हैं, तो हम लोग सिर्फ डेल आर कंसीडर करेंगे, हाँ या ना? बात समझा कि नहीं समझा everyone? And what is area? Area nothing but four pi r square. तो क्या ही आएगा, is equals to P I minus P naught, यहां पे क्या आ जाएगा फोर पाई आर का स्क्वायर इंटू डेल आर।
ये भी मेरे को क्या ही आया, वर्क आया बराबर। अब दोनों वर्क को ध्यान से देखो, मान लो इसको वन नाम दे दो, मान लो इसको टू नाम दे दो। अब दोनों वर्क को ध्यान से देखो, दोनों के दोनों वर्क है भाई, एक work due to surface tension और एक वर्क ड्यू टू फोर्स, हाँ या ना। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो क्या करना है, ये दोनों वर्क को हमको इक्वेट कर देना है। अब ये दोनों वर्क को हम लोग इक्वेट करेंगे, क्या ही मिलेगा जरा देखो तो, एकदम सिंपल चीजें मिलेंगी। देखो ध्यान से, from equation one and two, from equation one and two क्या मिलेगा जरा देखो तो, अगर हम लोग देखें दोनों को इक्वेट करें तो क्या मिलेगा, एट पाई आर दिख रहा है, इनटू डेल आर दिख रहा है, इनटू टेंशन बराबर, यहां पे क्या मिलेगा, P I minus P naught into four pi R का स्क्वायर इनटू डेल आर। अब देखो क्या क्या गायब हो रहा है, डेल आर डेल आर गायब हो गया, पाई पाई गायब हो गया, फोर वन जा फोर टू जा गायब हो गया, हाँ या ना, समझा कि नहीं समझा, बहुत बढ़िया। अब यहाँ पे देखो और कुछ गायब हो रहा है, और कुछ गायब हो रहा है, यस गायब हो रहा है, क्या गायब हो रहा है, यहां से एक रेडियस और यहां से एक रेडियस, भाई यहां पे आर स्क्वायर है ना, आर स्क्वायर है मतलब वहां पे दो रेडियस है, तो एक रेडियस उड़ा दो, एक रेडियस उड़ा दो, देखो क्या मिलेगा जरा, यहां पे मेरे को क्या बचेगा, two T is equals to P I minus P naught into यहां पे क्या मिलेगा आर। अभी आर को नीचे लेके आ जाओ, क्या मिलेगा देयरफॉर, ये आर को नीचे लेके आ जाओ, तो P I minus P naught is equals to two T by R. और यही चीज अगर हम लोग देखने जाए फॉर बबल, तो बबल के केस में ये डबल हो जाता है, that become four T by R, क्योंकि मैंने बताया था ना बबल में कहां चेंज करना है, चेंज इन एरिया जहां पे हो रहा है वहां पे ही ध्यान देना है, तो वहां पे ट्वाइस एरिया चेंज होता है, ट्वाइस एरिया चेंज होता है तो यहां पे सिक्सटीन आ जाता है, सिक्सटीन आ जाता है तो यहां पे कटता है किससे, चार से, तो यहां पे फोर टी बाय आर आता है। तो फॉर बबल डायरेक्टली याद कर लो, फॉर बबल क्या ही हो जाएगा, P I minus P naught बराबर हो जाएगा four T by R. This is nothing but excess pressure. इतना ज्यादा प्रेशर मेरे को प्रोवाइड करना है अगर मेरे को किसी बबल या फिर किसी ड्रॉप का एरिया इंक्रीज करना है तो। बात समझा पक्का? देखो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर तुम लोग last paper, uh, last year, last to last year का अगर पेपर उठा के देखोगे तो ये क्वेश्चन आया हुआ है। इसको ही हम लोग बोलते हैं लैप्लास लॉ। लैप्लास लॉ कुछ अलग नहीं है, यही मेरा लैप्लास लॉ है। Laplace law for bubble and Laplace, uh, law for drop. Clear? बात समझ में आई एवरीवन? पक्का? चलो बहुत बढ़िया। ओके, सो यहाँ पे हम लोग आज का वीडियो हाँ यहीं पे हम लोग एंड करने वाले हैं। ओके, सो अगर वीडियो तुमको पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए। ऑब्वियसली अगर तुम लोग को चैनल पे नए हो तो ऑब्वियसली तुमको सब्सक्राइब तो करना ही है, यस और नो। ओके, शेयरिंग करना है, ये इंपॉर्टेंट है। अगर कुछ भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन तुम्हारे लिए बना हुआ है, कमेंट करो, पूछो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, चलो, सो आज का लेक्चर यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। That's it for today, thank you so much.